पिछले महीने हमने देखा था कि भारत के द्वारा अपने Nuclear Program की दूसरी स्टेज में सक्सेसफुली एंट्री ले ली गई है। इस पर्टिकुलर डेवलपमेंट को लेकर हमने एक वीडियो भी बनाई थी, जिसको अगर आपने नहीं देखा है तो इसको जाकर के प्लीज़ देखिएगा। लेकिन दोस्तों ये अपने आप में एक इतनी बड़ी डेवलपमेंट बन जाएगी ये सोचा नहीं था, because दुनिया के कई सारे दूसरे देश हैं जो कि अभी केवल तैयारी कर रहे हैं Thorium बेस्ड Nuclear Reactor को बनाने की, लेकिन इंडिया इसमें ऑलरेडी सक्सेसफुल हो चुका है। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे पिछले साल जून 2023 में चाइना के द्वारा प्रस्ताव को सामने रखा गया था, जिसमें कि वो लोग एक एक्सपेरिमेंटल Thorium Nuclear Reactor को ऑपरेशनलाइज करने की सोच रहे थे और अभी उसको बनाना शुरू करेंगे और कुछ सालों बाद उसको फिर वो ऑपरेशनलाइज करेंगे। सिमिलरली कई सारे पश्चिमी देश जैसे कि यूएसए और यूके और साथ में जापान, उन्होंने भी एंथुजियाज्म यहाँ पे शो किया है कि वो लोग भी thorium based nuclear power reactors को बनाना चाहते हैं, लेकिन एज सच वहाँ पर भी हमें कोई भी प्रोग्रेस इस चीज़ को लेकर देखने को नहीं मिला है। लेकिन दोस्तों भारत के लिए ये अपने आप में एक बहुत बड़ा, मैं कहूँगा, एनर्जी का बोनांजा देखने को मिला है, because यहाँ पर जो Thorium बेस्ड Nuclear Reactor हमने ऑपरेशनलाइज कर दिया है, आपको जानकर हैरानी होगी, इंडिया के पास Thorium के जो भंडार हैं वो भारी मात्रा में देखने को मिलते हैं। यहाँ तक कि जो हमारे डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के वैज्ञानिक हैं उन्होंने ये कहा है कि भारत के लिए Thorium एक प्रैक्टिकली इनएग्जॉस्टेबल एनर्जी रिसोर्स है, मतलब कि ऐसा रिसोर्स है जो कि कभी ख़त्म हो ही नहीं सकता है। इनफैक्ट ये वाला जो आर्टिकल है जो कि डेक्कन हेरल्ड में कल ही आया है, ये आर्टिकल ये भी बोलता है कि thanks to the development of stage 2 of India's nuclear programme, अब ना तो हमें किसी यूरेनियम सप्लाई करने वाले देश पे निर्भर करने की आवश्यकता है और ना ही हमें न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप की मेंबरशिप की आवश्यकता है, जो कि पिछले कई सालों से इंडिया के Nuclear Program में कई सारी अड़चने डालता आया है। बात करेंगे दोस्तों इस पूरी डेवलपमेंट के बारे में कि क्या एग्जैक्टली ये Stage 2 है और कैसे भारत को इसका फ़ायदा होगा और कैसे Thorium के रिजर्व को हम लोग इस्तेमाल करने वाले हैं, उसको भी समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरू करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को प्राप्त करना चाहते हैं, तो यहाँ पर दिए गए Telegram चैनल्स के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि Unacademy के ऑफलाइन सेंटर्स दोस्तों अब नई दिल्ली के करोलबाग में, Mukherjee Nagar में, साथ में उत्तर प्रदेश के Prayagraj में आ चुके हैं। इन सभी सेंटर्स में 2025 एवं 26 के लिए जो फाउंडेशन प्रोग्राम्स हैं वो लॉन्च कर दिए गए हैं। अगर आपने इनको ज्वाइन करना है तो प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक बिटली लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाकर के आपको केवल अपना नाम और नंबर भरना है। हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी, आपकी जो भी डाउट्स है उसको सॉल्व किया जाएगा एंड एनरोलमेंट के टाइम पे आपको डिस्काउंट्स भी अवेलेबल करवाए जाएंगे। All right, so very simply अगर हम बात करें what is the meaning of the second stage of India's nuclear programme, basically India के द्वारा एक नए किस्म का जो Nuclear Reactor है उसको तैयार कर लिया गया है, जिसका नाम है प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर, जिसको PFBR कहा जाता है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये एक ब्रीडर रिएक्टर है, जिसके मायने बड़े सिंपल हैं कि अगर आप इसमें 100 किलोग्राम का ऑयल डालेंगे, 100 किलोग्राम का फ्यूल डालेंगे, तो ये बदले में आपको 100 किलोग्राम से ज़्यादा का फ्यूल प्रोड्यूस करेगा, इसीलिए इसको ब्रीडर रिएक्टर यहाँ पर कहा जाता है। इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड कि ये बेसिकली कैसे एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है, आप देखिए कि इंडिया का जो टोटल 3 स्टेज Nuclear Program है उसके स्टेज 1 में हम लोग डिपेंडेंट थे on something called as pressurised heavy water reactor. Pressurised heavy water reactor में क्या होता है, हम लोग नेचुरल यूरेनियम को यहाँ पे एज फ्यूल इस्तेमाल करते हैं, बदले में जो चीज़ें बाहर निकलती हैं उसमें डिप्लीटेड यूरेनियम और प्लूटोनियम बाहर निकलता है। लेकिन दोस्तों जो स्टेज 2 है वहाँ पर हम लोग फास्ट ब्रीडर रिएक्टर्स का इस्तेमाल करना शुरू करते हैं और यहाँ पर जो पिछली स्टेज से निकला हुआ जो डेब्रिस है या फिर जो पिछली स्टेज से निकला हुआ जो वेस्ट है उसका इस्तेमाल तो होता ही है, लेकिन द बेस्ट पार्ट इज़ कि यहाँ पर आप लोग Thorium का इस्तेमाल भी करने लग जाते हैं। यहाँ पर देखिए स्टेज 2 का सबसे बेहतरीन सिग्निफिकेंस यही है कि इंडिया एक तो प्लूटोनियम 239 का इस्तेमाल करेगा जो कि इसको स्टेज 1 से मिला था, साथ में थोड़ी बहुत क्वांटिटी में यूरेनियम 238 को इस्तेमाल करेगा, एंड साथ में दोस्तों द बेस्ट पार्ट इज कि ये Thorium का भी इस्तेमाल करने वाला है। एंड अगर इन तीनों चीज़ों को जब ये फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में डाला जाता है तो फाइनली जो आपके पास प्रोड्यूस होता है दैट इज़ यूरेनियम 233, जो कि one of the best fissile material यहाँ पर माना जाता है। सो बेसिकली हम एक ऐसा रिएक्टर तैयार कर रहे हैं जिसमें Thorium इस्तेमाल होगा, डायरेक्टली यूरेनियम इस्तेमाल नहीं होगा, लेकिन इन रिजल्ट हम एक ऐसा फ्यूल बना रहे हैं जो कि अपने आप में एक बहुत ही फिजाइल मटेरियल माना जाता है। अब ये भारत के लिए अच्छी बात क्यों है? बड़ी सिंपल सी बात है, हमारे जो Thorium के रिजर्व्स हैं, अगर हम केरला की बात करें और अगर हम ओडिशा की बीचेस की बात करें दोस्तों, इन दोनों ही बीचेस में हमें धरती के अंदर मैसिव अमाउंट ऑफ Thorium देखने को मिलता है। कहा जाता है कि इंडिया के पास लार्जेस्ट Thorium डिपॉजिट्स हैं पूरी दुनिया में, एंड केवल केरला और ओडिशा की ही बीचेस बीचेस वाले इलाके में हमें 70% ऑफ इंडियाज Thorium देखने को मिल जाता है। इसके नंबर्स भी आपको बता दूं, और ये आंकड़ा आज से 10 साल पुराना है। 2014 में डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी ने दावा किया था कि उनके द्वारा मोनाजाइट के 11.93 मिलियन टन्स ऑफ रिजर्व्स को आइडेंटिफाई कर लिया गया है जो कि भारत के छः राज्यों में देखने को मिलते हैं। और मोनाजाइट से अगर हम लोग Thorium को निकालने जाएंगे, अनुमान लगाया गया है कि 1.07 मिलियन टन्स ऑफ Thorium को यहाँ पे निकाल लिया जाएगा। सो बेसिकली माना जाता है कि हमारे पास दुनिया भर में highest thorium reserves in the world है, किसी के पास इतने नहीं है, अमेरिका, चाइना, नोबडी, कोई आसपास भी नहीं लगता है इसके, जो कि इंडिया के पास Thorium के नंबर्स देखने को मिलते हैं। एंड ऑब्वियसली अगर हम लोग Stage 2 को यहाँ पर अकम्प्लिश कर लेते हैं, जो कि हमने अकम्प्लिश कर ही लिया है, वंस हम लोग यूरेनियम 233 को प्रोड्यूस करने लग जाते हैं, स्टेज 3 तो बहुत ही सिंपल है, उसमें यूरेनियम 233 के साथ में Thorium एड ऑन होता है और ये बेसिकली एक लूप में चलता रहता है। उसी Thorium और उसी यूरेनियम 233 से आप लोग यूरेनियम 233 और बनाते रहते हैं और ये एक सेल्फ सस्टेनेबल लूप में आपका थर्ड स्टेज चलता रहता है, जिसका मतलब अगर सिंपल शब्दों में कहें दैट बेसिकली मीन्स कि अब हमारे पास अनलिमिटेड एनर्जी यहाँ पर हो सकती है। So starting from the pressurised heavy water reactor, उसके बाद हम लोग पहुंचे फास्ट ब्रीडर रिएक्टर पे एंड इवेंचुअली हम लोग पहुंचे यूरेनियम 233 वाले रिएक्टर्स पे, जो कि अपने आप को सेल्फ सस्टेनेबल करते हैं। और इसके साथ बेसिकली हमारा जो Nuclear Program है वो यहाँ पे संपूर्ण तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। इसका बेस्ट पार्ट क्या है? इसका बेस्ट पार्ट ये है कि क्योंकि इंडिया के पास खुद के यूरेनियम रिजर्व्स अगर हैं भी तो बहुत कम हैं, तो हम लोग जनरली डिपेंडेंट थे दूसरे देशों पे, जैसे कि कनाडा हुआ, कजाकिस्तान हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ। लेकिन अब यहाँ पर क्या होता है, कई सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। आज से कई साल पहले कनाडा और इंडिया के बीच में यूरेनियम को लेकर एक बहुत बड़ी डील हुई थी। 2015 की डील है जिसमें बहुत फेमस हुई थी ये डील बाय द वे, जिसमें 3220 टन के आसपास का यूरेनियम भारत जो है वो कनाडा से परचेज करने वाला था। 2018 में इंडिया ने कहा ऐसा करते हैं, इस डील को एक्सपैंड कर लेते हैं, लेकिन कनाडा ने उसके बाद इसमें कुछ भी इंटरेस्ट शो नहीं किया। बेसिकली हम लोग डिपेंडेंट थे, तो ये यहाँ पर प्रॉब्लम बन गई। दूसरी बात, एनएसजी की मेंबरशिप को लेकर भारत को कई बार अड़चने फेस करनी पड़ी है। I don't need to tell you, China जो है वो कई बार ब्लॉक कर चुका है एनएसजी की मेंबरशिप में, भारत को एंट्री मिलने से कई बार अड़चने डाल चुका है। और एनएसजी की मेंबरशिप ना मिलने की वजह से भारत को कई बार न्यूक्लियर मटेरियल्स नहीं मिलते थे। लेकिन अब क्योंकि हम लोग एक ऐसे मटेरियल पे डिपेंडेंट हो गए जो कि हमारे ही घर में अवेलेबल है, तो हमें बाहर किसी और के पास जाने की आवश्यकता पड़ेगी ही नहीं। सो बेसिकली जब किसी और ने हेल्प नहीं करी तो इंडिया ने अपनी हेल्प खुद ही करी। और यहाँ पर आपको ये भी बता दूं कि एक टाइम ऐसा था जब अमेरिका ने कहा कि हम इंडिया को न्यूक्लियर रिएक्टर्स देंगे, जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है वो अवेलेबल करवाएंगे, लेकिन वो भी डील आगे नहीं बढ़ी थी। यहाँ तक कि फ्रांस ने भी जो उन्होंने उनके द्वारा महाराष्ट्र का जो जैतापुर में जो उनके द्वारा कहा गया था कि हम लोग छः नए प्रेशराइज्ड रिएक्टर्स को लगाएंगे, वो भी बातचीत आगे नहीं बढ़ी क्योंकि उसमें कुछ कुछ पेमेंट्स को लेके प्रॉब्लम्स चल रही हैं। सो बेसिकली इंडिया ने कहा ठीक है, अगर कोई भी हमारी हेल्प नहीं करेगा तो हम लोग हमारी हेल्प खुद ही करेंगे। And now we have actually arrived at a stage जब हम लोग न्यूक्लियर एनर्जी में दोस्तों सेल्फ सफिशिएंट हो चुके हैं। इसीलिए कहा जाता है कि thorium will be the biggest game changer for India, because अगर इंडिया को 2030 तक अपनी न्यूक्लियर पावर जनरेशन को तीन गुना करना है एंड अगर हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ एनर्जी सिक्योरिटी के गोल को भी अचीव करना है तो वो केवल और केवल हमारे लिए Thorium ही कर सकता है, because Thorium से जो निकलने वाला आपका एनर्जी होगा उसमें ग्रीन हाउस गैस का एमिशन भी नहीं देखने को मिलेगा। सो आई पर्सनली बिलीव कि ये इंडिया के लिए एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट हम लोग यहाँ पर कह सकते हैं। Before I end the video, यहाँ पर हमें थैंक करना होगा डॉक्टर होमी जे बाबा का, जिनकी यहाँ पर ये विजनरी एटीट्यूड था और विजनरी थिंकिंग थी, जिसके चलते उन्होंने इस थ्री स्टेज Nuclear Program को आज से कई साल पहले डिज़ाइन किया था। और उन्होंने कहा था कि अगर हम लोग इसको अचीव कर लेते हैं तो हम लोग अल्टीमेटली सेल्फ रिलायंट बन जाएंगे और हमारी जो भी डिमांड्स हैं उनको हम लोग पूरा कर पाएंगे। बाकी दोस्तों आप लोग क्या सोचते हैं डेफिनेटली बताएं हमें कमेंट सेक्शन में। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.